Hello friends, welcome to my YouTube channel study board plus with Prashant. Friends, hydraulic system में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज की वीडियो में फ्रेंड्स हम बात करने वाले हैं Hydraulic Pressure Relief Valve की, मतलब what is hydraulic pressure relief valve, या फिर हम कहें working of hydraulic pressure relief valve की। फ्रेंड, जैसे कि आप इसके नाम से देख पा रहे हैं Pressure Relief Valve, तो जो मेन फंक्शन होता है Pressure Relief Valve का इज टू इंक्रीज और डिक्रीज द प्रेशर। तो जो फंक्शन क्या है फ्रेंड इसका, या तो हम प्रेशर इंक्रीज करेंगे या फिर डिक्रीज करेंगे। फ्रेंड्स, मैं थ्योरी के ऊपर ज़्यादा फोकस नहीं करूंगा, मैं प्रैक्टिकली पूरा आपको एक्सप्लेन करूंगा किस तरह से वर्क करता है, क्या इंटरनल Operation होता है Pressure Relief Valve का। उससे पहले आप इसका व्यू देख लीजिए किस तरह का Pressure Relief Valve होते हैं। अगर आप इंडस्ट्रीज में काम करते हैं या फिर कॉलेज प्रैक्टिकल्स में आपने इस तरह के प्रेशर रिलीविंग वॉल्व जरूर देखे होंगे फ्रेंड। ये इसका साइड व्यू है। इसमें क्या होता है फ्रेंड, ये एडजस्टिंग नॉब, नॉब होता है जिसको हम रोटेट करते हैं ताकि हम प्रेशर को इंक्रीज और डिक्रीज कर सकें। और ये जो सिस्टम है फ्रेंड, इसके अंदर आपका स्पूल और उसके साथ एक स्प्रिंग कनेक्ट रहती है जो प्रेशर को कम ज़्यादा करने में हेल्प करता है। आप इसको यहाँ से टाइट करेंगे, प्लंजर मूव करेगा, स्प्रिंग प्रेशर से डाउन उसको फोर्स करेगी। तो ये पूरा जो वॉल्व है Pressure Relief Valve, आज हम इसको इंटरनल working हम देखने वाले हैं। जैसे कि फ्रेंड साइड में आप देख पा रहे हैं, ये पूरा एक Hydraulics SYSTEM मैंने बनाया हुआ है जिसमें हमने एक छोटा सिस्टम लिया हुआ है, जैसे सिलेंडर को हमने ऑपरेट कराया है और काफ़ी सारे वॉल्व लगाए हुए हैं। तो इसके लिए टेंशन मत लेना फ्रेंड, जैसे ही मेरे पूरे वॉल्व्स कंप्लीट हो जाएंगे मैं आपको स्टार्ट से बताना बनाना बताऊंगा किस तरह से ये डिजाइन करते हैं और क्या क्या कंपोनेंट्स इसके अंदर लगे हैं। इससे पहले आपको ये चीज़ मैं बताना चाहूँगा, ये आप देख पा रहे हैं Directional Control Valve, इसके ऊपर मैं सेपरेट वीडियो बना चुका हूँ। ये Flow Control Valve है, इनके ऊपर भी मैं सेपरेट वीडियो बना चुका हूँ जो मैंने डिस्क्रिप्शन में भी ऐड कर दी है, आप वहाँ से उन्हें देख सकते हैं। और आज की वीडियो में हम बात करेंगे ये सिंबल फ्रेंड, ये साइड में जो आप देख पा रहे हैं इसे बोलते हैं Pressure Relief Valve या फिर Relief Valve. तो इसको हम देखेंगे फ्रेंड कैसे इंटरनल Operation होता है और किस तरह से हम इसको कनेक्ट करते हैं अपने Hydraulics SYSTEM के अंदर। सबसे पहले फ्रेंड मैं इसका हाइड्रोलिक सिंबल यहाँ पे डिजाइन कर लेता हूँ और उसके बाद आपको समझाता हूँ ये किस तरह से काम करता है। जैसे यहाँ बना हुआ है फ्रेंड, वो पूरा उसी तरह का हम यहाँ पे बनाने वाले हैं। यहाँ पी लिखा हुआ है, पी मतलब प्रेशर, ये आपका टी लिखा हुआ है, टी मतलब होता है आपका टैंक, और ये है फ्रेंड आपका स्पूल, जो मैंने आपको जैसे कि इमेज मैंने दिखाया था, इसके अंदर स्पूल होता है और एक स्प्रिंग होती है, वो स्प्रिंग अपन ने यहां बना दी है। और फ्रेंड ये एरो है, जहां भी आप हाइड्रोलिक्स के अंदर ये एरो देखेंगे इसका मतलब आप सीधे समझ जाना, इसका मतलब है एडजस्टेबल स्क्रू, मतलब हम इसको रोटेट कर सकते हैं क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज भी। और उसके बाद यहां से फ्रेंड ये डॉटेड लाइन जा रही है, जैसे कि फ्रेंड आप ये सिंबल देख पा रहे हैं, सिंबल के साथ सबसे पहले जो इसका Hyd Symbol है, इसके अंदर आपके तीन चीज दिमाग में आ रही होंगी। सबसे पहले ये डॉटेड लाइन, ये लाइन जो है डार्क लाइन है फ्रेंड, थोड़ा डार्क लाइन, और ये कम डार्क लाइन है, मतलब ये थोड़ा थिक है, ये कम थिक है। तो इन लाइंस का क्या रिप्रेजेंटेशन होता है Hydraulics SYSTEM में, उसको हम समझते हैं सबसे पहले। जहां कहीं भी आप फ्रेंड Hydraulics SYSTEM के अंदर डॉटेड लाइन देखें, इसका मतलब होता है पायलट लाइन, पायलट लाइन। जहां भी फ्रेंड आप थोड़ा थिक लाइन देखेंगे हाइड्रोलिक के अंदर, उसका मतलब होता है प्रेशर लाइन, प्रेशर लाइन। और जहां भी आप थोड़ा पतली लाइन देखेंगे उसका मतलब होता है फ्रेंड टैंक, टैंक लाइन। तो ये तीन चीज से मिलकर बना हुआ है हमारा Hydraulic Symbol of Relief Valve, जिसके अंदर आपके पायलट लाइंस भी है फ्रेंड, प्रेशर लाइन भी है और टैंक लाइन भी है, और ये आपका स्पूल है। तो ये किस तरह से काम करेगा फ्रेंड, अब हम उसे देखते हैं। इसकी working के अंदर फ्रेंड सारा जो खेल है वो आपका ये एडजस्टेबल स्क्रू और स्प्रिंग प्लस स्पूल का है। तो जैसे ही आपकी ये स्प्रिंग है जिसके साथ एडजस्टेबल स्क्रू लगा हुआ है, अगर मैं इसको पूरा ओपन कर दूंगा, जैसे देख सकते हैं फ्रेंड ये स्क्रू है, ये एंटी क्लॉकवाइज में से खोल रहा हूं और क्लॉकवाइज हम इसे बंद करते हैं। सेम इसके अंदर भी ऐसे ही होगा फ्रेंड, ये एंटी क्लॉकवाइज क्या होगा, हम इसे ओपन करेंगे। जैसे मैं इसको पूरा ओपन कर दूंगा इस स्क्रू को, इसका मतलब जो ये स्पूल है ये फ्रेंड यहां पर आ जाएगा और ये कनेक्ट हो जाएगा ऐसे। तो जो भी आपका सारा प्रेशर होगा, मतलब ऑयल होगा, फ्लो होगा, वो लिक्विड इस तरह से टैंक के अंदर आ जाएगा। इसको हम समझते हैं फ्रेंड इस सर्किट डायग्राम के अंदर जो हमने बनाया हुआ है, पूरा डिजाइन किया हुआ है Pressure Relief Valve के लिए। जैसे कि फ्रेंड आप इसमें देख पा रहे हैं, पंप ने मोटर स्टार्ट किया हमने और पंप ने प्रेशर जनरेट किया। मान लीजिए 200 केजी का पंप है, तो 200 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर हमने प्रेशर जनरेट किया। लेकिन जो हमारा सिस्टम है, हमें यहाँ पे कोई प्रेस करना है मान लीजिए, और वो जो सिस्टम हमारा वर्क कर रहा है उस सिस्टम के लिए हमें प्रेशर कम चाहिए, तो हमें Pressure Relief Valve लगाना पड़ेगा। अब हमने क्या किया हुआ है, इसे पूरा ओपन कर दिया है एंटी क्लॉकवाइज, तो ये स्पूल इस लाइन के साथ आ गया है। तो जैसे ही जो भी प्रेशर होगा फ्रेंड वो सीधे यहाँ से टैंक के अंदर आ जाएगा। आगे एक ऑयल पे जैसी सप्लाई आएगी, ये कंडीशन आपकी यहाँ आएगी और ये वाली यहाँ आ जाएगी, तो फ्लो ऐसे जाएगा सिलेंडर के अंदर। लेकिन सारा हमारा प्रेशर यहाँ से ड्रेन आउट हो गया है, तो हमें होल्ड करने के लिए कोई प्रेशर ही नहीं मिलेगा और जो प्रेशर गेज हमने लगाया हुआ है इस पर कोई इंडिकेशन नहीं आएगा। इसीलिए फ्रेंड हम क्या करते हैं, इसको टाइट करते हैं प्रेशर इंक्रीज करने के लिए। तो जैसे ही आप इस स्क्रू को, एडजस्टेबल स्क्रू को टाइट करेंगे, तो जो स्पूल है इस पर फोर्स पड़ेगी और ये ऊपर की तरफ शिफ्ट होगा। उसके बाद फ्रेंड working आती है पायलट लाइन की, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये इंटरनल पायलट लाइन है। इसमें क्या होगा फ्रेंड, यहां से हमने इसे टाइट कर दिया है, ये ऊपर की तरफ शिफ्ट हो गया है स्पूल। अब यहां से ऑयल जाएगा, वो इस जो आपका स्पूल है इसको नीचे की तरफ पुश करेगा ऑयल। यहाँ पे स्प्रिंग होगी, वो इसको ऊपर खींचेगी स्प्रिंग, और ये ऑयल आपको नीचे प्रेस करेगा। तो जैसे ही इस पे हमारा फोर्स लगता रहेगा, ऑयल आता रहेगा, जैसे ही इस लाइन के पास आएगा एक्स्ट्रा ऑयल आपका ड्रेन होता रहेगा। और जो आपने टाइट करके जितना सेट किया है, मान लीजिए आपको 80 केजी चाहिए किसी ऑपरेशन के लिए, तो आपको गेज पे 80 केजी मिल जाएगा। अब आपको और इंक्रीज करके 100 करना है, थोड़ा और टाइट कर दीजिए। जैसे आप इसे और टाइट करेंगे ये ऊपर की तरफ चले जाएगा स्पूल, फिर दोबारा एक्स्ट्रा ऑयल आएगा, वो इसको नीचे की तरफ फोर्स करेगा ताकि हमारा एक्स्ट्रा ऑयल यहाँ से निकल जाए, ये 100 केजी सेट हो जाएगा। इस तरह से फ्रेंड काम करता है आपका Pressure Relief Valve। ये तो हो गया फ्रेंड आपका symbolic representation, B O L I C symbolic. अब मैं आपको एक बार थ्री डी में और एक्सप्लेन कर देता हूं ये किस तरह से काम करता है। ये मैं इसका चैम्बर बना रहा हूं फ्रेंड, ये आपका टैंक वाला पोर्ट है, टी पोर्ट, यहां से आपका टैंक में जाएगा जैसे आप ये लाइन देख पा रहे हैं। और ये आपका हो गया प्रेशर वाला, यहां से आपका ऑयल आएगा। और इसके बीच में फ्रेंड एक पड़ा होता है आपका स्पूल, इस तरह से आपका स्पूल होगा बीच के अंदर, और इसके ऊपर होगी स्प्रिंग, जैसे हमने इसमें सर्किट में देखा था, एक ग्राफिक रिप्रेजेंटेशन नीचे आ रही है, एग्जैक्टली ऐसा होता है, अंदर स्प्रिंग होती है। ये लीजिए, यहाँ पे मैंने इसका स्प्रिंग का वो बना दिया, लॉक करने का नट। तो फ्रेंड जैसे ही आपने इसको टाइट कर दिया, स्प्रिंग को टाइट करोगे स्पूल आगे तक चले जाएगा। अब आपको प्रेशर चाहिए तो ऑयल यहां से आएगा, इस स्प्रिंग को पीछे धकेलेगा स्पूल के साथ, ताकि आपका टैंक में एक्स्ट्रा ऑयल चले जाए और जो प्रेशर आपका वो आपका गेज या फिर ऑपरेशन के लिए आगे पहुंच जाएगा। अब मान लीजिए आप पूरा स्क्रू को लूज कर देंगे, लूज कर देंगे तो आपका जो स्पूल है, एक और देख लीजिए, जैसे इस बार हम क्या कर रहे हैं, एंटी क्लॉकवाइज ओपन कर रहे हैं पूरे स्पूल को। ये टैंक है, यहाँ से आपका प्रेशर आया पी, ये टैंक में जा रहा है, तो स्पूल आपका यहाँ आ गया है फ्रेंड, आपने पूरा ओपन कर दिया है, वो सारा ऑयल आपका ड्रेन हो जाएगा टैंक के अंदर, तो प्रेशर होल्ड ही नहीं होगा। ये आपका फ्रेंड थ्री डी रिप्रेजेंटेशन है। तो इस तरह से काम करता है आपका Hydraulic Pressure Relief Valve। तो फ्रेंड अगर आपको समझ में आया है concept Hydraulic Pressure Relief Valve किस तरह से काम करता है, या हम उसको किस पोजीशन पे अपने Hydraulics SYSTEM में कनेक्ट करते हैं, और वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना, और friend please don't forget to subscribe my channel. इसके बाद भी फ्रेंड अगर आपके कोई डाउट बचते हैं तो कमेंट सेक्शन आप मुझे बताइए। Thank you.